चलिए दिन का आखरी मैच है ECS T10 का ठीक है तो इस वीडियो मैं इस ही कवर कर रहा हूँ ड्रीमिलोन की टीम मैंने प्रोवाइड करनी हो मैंने बना के रखती है पहले मैं सीरा आके स्टैट्स आपको बताता हूँ क्योंकि मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना इस वीडियो में मुझे लगा कि यह वैसा मैच है जो मैं कवर कर सकता हूँ साथ चाहिए होता जैसी वो मैच खतम होता त्यूएच का उसके बात तुरंत बाद उनका 15 में दूसरा मैच था इसलिए मैंने उसको वीडियो के फॉर्मेट में कवर नहीं कर रहा क्योंकि 15 में स्कूर काट देखके टीम बनाके वीडियो नहीं बना सकता ना तो इसलिए वो टॉस के बाद महां मिल जाएगी चलो डी सी की बात करता हूं सबसे परते देखो पिछले मैच में तो बड़ा खतरनाक हुआ अली और मौहमद उमेर इन दोनों ने ही बड़ी खतरनाक इनिंग केड़ लाली दोनों अर्दश्य तक लगा के नौट आउट आए देख लो इस क मैच में दोनों को लेके चले और नंबर वन क्याप्टन का जो ऑप्शन इस मैच में निकल के भी आता है वो मौहमद उमेर ही आता है डी सी की टीम से ओके मजिद ना सिर्फ बैटिंग और मुझे डाउट है कि दुबारा यहां पर मिलेगा यह नहीं मिलेगा पर यह नीचे अलगी जादा बोली नहीं कर रहा है मसूर खान एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है ठीक है नीचे से उमेर खान में आपको पहले भी बात बताई थी कि उमेर खान भी एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है बट दिक्क्यत यह ना कि इतने सारे प्लेयर है जो ऑल राउंटर में द है रन तो टो बहुत एक्छा पार विकोर्त निंगल रहा है बहुत जा जाताल स्कोर नहीं बन रहे है दलबे रहे दिक सब्सक्राय सरे फार चलो जहां और सबसे पहले बात कर तो टोप टोप अधर से मुनिम मुभाशिर एक इंपॉर्टन ऑप्शन लेकिन सेकेंड ऑप्शन रफ है एहमद का इस 71 नौट आउट मिछले मैं बनाए थे और आपको मैं डिखाऊंगा उसमें ये प्लेयर आपको मेरी टीम में नहीं मिलेगा ऐसा नहीं ह है जिसको मैं नहीं ले पा रहा हूँ हाला कि मुझे ये जो खिलाडी नहीं चाहिए अपनी ट्रीमिलोन की टीम में वो बोलर में से हैं बोलर काफी अवलेबल है बट मुझे दो ही बोलर लगे लेने लाए तो तीसरा बोलर मुझे लगा नहीं बड़ स्टिल मजबूरी में टीन-मोलर लेने पड़ते हैं तो बस मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप की त्रगे से पिक करते है तो राफ एमत को पिक कर सकते हैं ताहिर अदिल मे बड़ा फेटर आएगा कैप्टन-वाइस-कैपेन का बड़ा फेटर आएगा इस मैंज मैं मैं अली इमरान आपको तो यह चार जो है टॉप की इन चारो पर बैटिंग के जम्मेदारी रहेगी आप देखके चलिए इन में से तीन ले सकते हो मिनिमम दो तो उठाने वो फैसला आपके उपर है लग आपका है काउन से चल जाए मैं तीनों को चारों को एक जैसी काटिगरी में रखोंगा आपकी किसमत है बट इतना काऊंगा कि मिनिममम दो और तीन तो आपको लेके ही चलने है इस मैच में चारों के चारों तो आप नहीं लीजिए तो वो ही धीक रहेगा क्योंकि जरूरी नहीं कि चारों के चारों आपको 35, 35 करा के देने यह नहीं हो पाता है तीन ग्रिकेट है वैसे तो तीन मैं काऊंगा आप लेके चले यह आप से ओपर फैसला होगा पर जिसमें से एक ताहिर आदिल को मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि इसको लेके चलो बागी का फिर आप फैसला आप से ओपर है ठीक है बगी नीचे आओ तो अली राजबरी यह भी पर दूँगा टेलिग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है मैंने पहले भी यह बात बोल दी है कल्फत कुदार को स्री कुदार को आप पेक कर सकते लेकिंडी डी सीजी की टीम से मिडल ओडर में खेलने आता है मैं दिखा भी देता हूं आपको यह रहा मिडल अब भी यह बट नहीं मिल रहा है इसको उपनिंग में नहीं कराई ताहिर अदिल मेरा कप्तान है बड़ा फेत है इसके उपर सरकेंड या पर राफ हमद मैंने साइड में दिखाने के लए रख रखा है बस टीम टूम है अलकि मैंने पिक नहीं किया है उसके बाद अदनान नाजिर है इनको मैंने पनी टीमेर विक्किया इंपॉर्टन रोल दिया और यासिर अमद ऑल्राउंटर के तौर पर खेल रहा है भले ही मेडर राटर में कहल रहा है काफी लोगों ने क्याप्टन बनाया पर मैं रिकमेंड करूंगा आप क्याप्टन तो नहीं बनाए तो ब करके दे देता है दो आञा तो यह भी खरता है ठीक है उसके बाद ताहिर अदिल भी करता तो ताहिर आडिल को क्यों cast- Yap से पर ने मुहमद उमेर है बहुत solid option captain wise captain का मसूर खान को pick किया है नौमान नहीं छोड़ो रामानी अली राजबरिक यह सिर्फ बोलर के दौर पर खेल रहा है नहीं जा रहा है नासी रामद important option उसके बाद अजमत अली important काम करके दे रहा है उमेर खान तीन विक्टिल आया पिछले मैच मे को पिक है अली रहमान को पिक है टीम का प्रिविव देखो स्क्रीन शॉट ले लो और स्क्रीन शॉट भी क्या लेना टेलिग्राम पर तुम अपडेट करी दूँगा आपको बाकी final टेलिग्राम पर ही आएगा captain wise captain आप खुसका बना सकते हैं तीनों all-rounder यहां से किसी को भी की एरफोन की